नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको SPD-30 इंडिया वर्जन 2 जो सिर्फ इंडियान म्यूजिक स्टाइल को ध्यान में रखकर बनाया गया है दोस्तों पूरे विश्च में अकेला माने जाने वाला Octapide SPD-30 के इंडिया भर्जन में कीटों की संख्या 50 से बढ़ा कर 99 कर दी गई इसमें 50 कीट इंडियन मेजिशन की जरूद को ध्यान में रखकर बनाया गया है और 49 कीट वर्ड कलेक्शन से लिया गया है जो Roland Factory ने सिर्फ आपके लिए इंस्टॉल किया है दोस्तों SPD-30 में बिल्कुल नया और यूनिक फंक्शन फ्रेज लोप रिकॉर्डर हैं जिसका आप लाइव स्टेज या रेकॉर्डिंग स्टूडियों पूरा का पूरा फैदा उठा सकते हैं साथ ही इसमें 39 इंडियन स्टाइल लूप और 10 वर्ल्ड वाइड लूप प्रिलोडेड हैं और इससे ज्यादा लूप आपनी पेंट ड्राइव में सेव कर अपनी जरूवत के नुसारा बजा सकते हैं दोस्तों इतना ही नहीं लूप फंक्शन को आप अपनी सुविधा के नुसार स्टाट या स्टॉप कर सकते हैं यदि आप एक्स्टरनल टिगर इसाइन करते हैं तो उसको आप हिट करके स्टाट या स्टॉप भी कर सकते हैं ज़रुवत के नुसार आप पूरे OctaPad का आउटपूट लेवल 6TB प्लस और बढ़ा सकते हैं, इससे आपको पहले से और ज्यादा पाउटपूट सिगनल मिलेगा। दोस्तों एक pad player के लिए kit creation बहुत ही महतुपूरण विशा है। आईए मैं आपको SPD30 में kit creation के लिए कुछ पिसेश चानकारी, कुछ पिसेश टीट से था। दोस्तों kit creation में सबसे पहले सही instrument का चैन इस प्रगार करते हैं। इसके बाद instrument की tuning की बारी आती है, जिसका करने का तरीका यह है। इसके बाद instrument की आवाज कितना फैलाना या कितना सिकोड़ना है, इसका एडजस्मेंट आप मफलिंग के थूरू कर सकते हैं। इसके बाद बाहर ही आती है, इस्टुमेंट की तिप्रता जिसे आप soft attack के थूरू कम यह ज़्यादा कर सकते हैं। इतने पारामिटर यूज़ करने के बाद ट्यून किये गए इस्टुमेंट को टोन कलर की जरूरत पड़ती है। जिससे इस्टुमेंट की आवाज का बास या ट्रेवल बढ़ाया हो सकता है। उससे हम इस पारामिटर से कंट्रूर करते हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, SPD-30 आपके द्वारा चुने गए इस्टुमेंट में पीस स्वीप मतलब साउंड को बेंड करने या मोडने की सुविधा देता है। जो आपके कीट क्रेशन के लिए एक महतपूर्ण आंगे। जो आपके कीट करते हैं। जो आपके कीट करते हैं।